फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का वेलकम करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं Kamal Nandlal का राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय, राशि अनुसार ही आपका लकी नंबर और लकी कलर भी, पंचांग बताएंगे, दिशाशूल की जानकारी देंगे, साथ साथ आपको ये भी बताएंगे सभी राशि वाले क्या करें और क्या ना करें, और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके लाइफ की किसी खास प्रॉब्लम को चुटकी में दूर कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं Kamal Nandlal के राशिफल की पंचांग के साथ में। तो दिन है गुरुवार का, तारीख है 15 फरवरी 2024, माघ शुक्ल षष्ठी पर चंद्रमा मेष राशि और अश्विनी नक्षत्र में रहेंगे। दिन का लकी नंबर रहेगा सेवन, लकी कलर रहेगा ग्रे यानी कि स्लेटी, लकी डायरेक्शन रहेगी नॉर्थ ईस्ट। राहु काल रहेगा दोपहर को एक बजकर उनसठ मिनट से लेकर के शाम को तीन बजकर तेईस मिनट तक। सर्वार्थ सिद्धि और रवि योग रहेगा सुबह सात बजे से लेकर सुबह नौ बजकर छब्बीस मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह आठ बजकर चौबीस मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर छब्बीस मिनट तक। विशेष क्या है, माघ नवरात्रि की षष्ठी है और ऐसे में छठी महाविद्या देवी छिन्नमस्ता, महाविद्या छिन्नमस्ता के पूजन का विधान है। और हमारा जो विशेष उपाय है वो भी देवी छिन्नमस्ता से ही जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको स्पेशल उपाय में दुर्भाग्य से कैसे मुक्ति मिलेगी माता छिन्नमस्ता की कृपा से। उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखना पड़ेगा। साथ साथ आपको ये भी बता दूं कि दिशाशूल दक्षिण दिशा में रहेगा, इसलिए दक्षिण दिशा की यात्रा करने से बचें। अगर यात्रा करना ज़रूरी हो तो थोड़ा सा केसर से तिलक या हल्दी से तिलक करके या केसर खाकर यात्रा करें। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं Kamal Nandlal के राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, लोगों की मदद से कामकाज पूरे होंगे, कोई बड़ी खुशखबरी मिलने के योग हैं। पार्टनर के साथ में आपका सामंजस्य बेहतर बना रहेगा। ऑफिस में कोई नई जिम्मेदारी आपको मिल सकती है। सामाजिक कार्यक्रम में भाग भी लेंगे। उपाय ये करें कि किसी मंदिर में चना दाल का दान करें। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। दैनिक कामकाज में बड़ा फायदा मिलने के योग हैं। करियर में तरक्की के मौके भी मिलेंगे। परिवार में लाभ की स्थिति बनी रह सकती है। रचनात्मक कामों में आपको फायदा मिल सकता है। पार्टनर से किसी बात पर मतभेद होने की संभावना है। एक छोटा सा उपाय करें, किसी जरूरतमंद को भोजन कराएं। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। अधूरे कामकाज पूरे होंगे। पहले किए गए कामों में आपको फायदा मिलेगा। पेट संबंधित कुछ समस्याओं से आप परेशान रह सकते हैं। कोई भी फैसला बहुत सोच समझ करके लेना आपके लिए हितकर रहेगा। बेरोजगार लोगों को रोजगार मिलने की संभावना भी है। एक छोटा सा उपाय करें, बहते जल में नारियल प्रवाहित करें। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। कुछ खास काम अटकने के योग हैं। आपका जो समय है वो व्यस्तता से भरा रह सकता है। रुका हुआ धन प्राप्त होने की योग है। बड़े फैसले लेने के मामले में दिन और समय आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा। कोई महत्वपूर्ण फैसला आपके पक्ष में भी आ सकता है। ऐसे में एक छोटा सा उपाय करें, सूर्यदेव को जल अर्पित करें। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। अपने गुस्से पर आपको नियंत्रण रखना होगा। कुछ नया करने का प्रयास करेंगे। कोई नई रिलेशनशिप में पड़ने से आपको बचने की मैं सलाह देता हूं। बिजनेस में नुकसान होने की संभावना है। निवेश किया गया धन बढ़िया लाभ दे सकता है। बस अपनी सेहत पर आपको ध्यान देना होगा और एक छोटा सा उपाय करना होगा। पानी में हल्दी मिलाकर तुलसी पर चढ़ाएं। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। छठी राशि कन्या यानी वर्गो की बात करेंगे। नए कार्यों में भाग्य आपका पूरा साथ देगा। साहित्य से जुड़े लोगों को बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। करियर में तरक्की के मौके मिल सकते हैं। जीवन साथी की सलाह आपके लिए फायदेमंद रह सकती है। आर्थिक स्थिति में सुधार आने की संभावना है। एक छोटा सा उपाय करें, पीला फूल जल प्रवाह करें। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की बात करेंगे। सभी कामकाज मन मुताबिक पूरे होंगे। एक तरफा सोच आपको परेशानी में डाल सकती है। अपनी वाणी पर और आचरण पर थोड़ा संयम बनाए रखें। व्यर्थ के वाद विवाद से दूर रहना आपके लिए बेहतर रहेगा। परिवार में आपके कामकाज की तारीफ होगी। उपाय ये करें कि पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाएं। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। किसी पुराने दोस्त से मुलाकात होगी। मार्केटिंग से जुड़े लोगों के लिए समय बहुत बेहतर रहेगा। परिवार में सुख और सौभाग्य बना रहेगा। बेवजह किसी वाद विवाद की स्थिति में पड़ने से बचें। कारोबार में किए गए सौदे फायदेमंद रह सकते हैं। एक छोटा सा उपाय करें, गाय को रोटी खिलाएं। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। पारिवारिक मुद्दों पर अपनी राय रखने का आपको मौका मिल सकता है। कारोबारियों को उम्मीद से ज़्यादा लाभ मिलने के योग हैं। आर्थिक पक्ष मजबूत बना रहेगा। संतान से कोई अच्छी खबर मिल सकती है। जल्दबाजी में कोई भी कामकाज ना करें। पूजा घर में पीले फूल चढ़ाएं। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल आपके लिए। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। मकर राशि वालों, संतान से विवाद होने की संभावनाएं हैं। नया काम शुरू करने से आपको बचने की मैं सलाह देता हूं। किसी भी निर्णय का लेने में आपको जल्दबाजी नहीं करनी है। भ्रम की स्थिति आपकी बढ़ सकती है। लेन देन में सावधानी रखें, ये आपके लिए बेहतर रहेगा। थकान और कमजोरी भी आपको महसूस होगी। एक छोटा सा उपाय करें, पूजा घर में चंदन की अगरबत्ती जलाएं। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। खास कामकाज समय पर पूरे होने के योग हैं। घर परिवार का माहौल भी खुशनुमा बना रहेगा। व्यवसाय में आपको बड़ी सफलता मिलने की संभावना बन रही है। भौतिक सुख साधनों में बढ़ोतरी होगी। पारिवारिक खर्चों में बढ़ोतरी की संभावना है। उपाय एक छोटा सा करें, किसी महिला को पीला कपड़ा दान करें। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी।
बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। कॉन्फिडेंस से भरे रह सकते हैं आप। इलेक्ट्रॉनिक्स के कारोबारियों को पैसे के मामले में बड़ा लाभ होने की संभावना है। बचे हुए घरेलू कामकाज आसानी से आप पूरा कर पाएंगे। संतान पक्ष से सुख प्राप्त होगा। पुराने रोगों से कुछ परेशान भी रह सकते हैं। ऐसे में एक छोटा सा उपाय करें, किसी ज़रूरतमंद को चना दाल दान करें। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। तो दोस्तों अब समय है ये जानने का कि सभी राशि वाले क्या करें और क्या न करें। सबसे पहले बात करेंगे सफलता पाने के लिए सभी राशि वाले क्या करें। तो देखिए, आज माघ नवरात्रि का जो है वो षष्ठी तिथि है, छठा है दिन। ऐसे में देवी छिन्नमस्ता का पूजन करें। देवी छिन्नमस्ता के निमित्त सरसों के तेल का दीपक जलाएं। कार्तिकेय पर पीले फूल चढ़ाएं। गरीबों में बेसन दान करें। गाय को चना खिलाएं। पीतल सोना खरीदना शुभ रहेगा। पीले कपड़े पहनना शुभ रहेगा। आंवला का पेड़ लगाना शुभ रहेगा। ईशान दिशा की यात्रा शुभ रहेगी। अब बात कर लेते हैं असफलता से बचने के लिए क्या न करें। तो देखिए, कोई भी बुरा काम ना करें, किसी का हक ना मारें, भूरे रंग के कपड़े ना पहने, मादक पेय और तामसिक भोजन का सेवन ना करें, तिल के तेल का दान और उपयोग ना करें, दक्षिण दिशा की यात्रा ना करें। तो दोस्तों अब समय है आज के स्पेशल उपाय का, वो स्पेशल उपाय जो दुर्भाग्य से मुक्ति दिलवाएगा। देखिए, माघ नवरात्र की, गुप्त नवरात्र की षष्ठी तिथि है। ऐसे में विशेष रूप से देवी छिन्नमस्ता यानी कि प्रचंड चंडिका के पूजन का विधान है। ये देवी वो हैं जिन्होंने अपना शिरोच्छेदन करके यानी कि अपना सर काट कर अपनी दोनों सखियों जया और विजया को रक्तपान करवाया था, उनकी क्षुधा को शांत किया था। तो देवी प्रचंडकारी हैं, देवी दमनकारी हैं, वो काम को, क्रोध को, क्षुधा को शांत करती हैं, देवी दुर्भाग्य से मुक्ति दिलवाती हैं। तो ऐसे में आप क्या करें, दुर्भाग्य से मुक्ति पाने के लिए देवी छिन्नमस्ता का पूजन करें और सरसों के तेल में नील मिलाकर देवी छिन्नमस्ता के निमित्त दीपक करें और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें। मंत्र को ध्यान से सुनिएगा। श्रीम ह्रीम क्लीम एम व्रज वज्र वैरोचने हुम हुम फट स्वाहा। फिर से रिपीट कर रहा हूं मंत्र, श्रीम ह्रीम क्लीम एम वज्र वैरोचने हुम हुम फट स्वाहा। निश्चित दुर्भाग्य से मुक्ति मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए। नमस्कार, नमः शिवाय।